असलाम वालेकुम गाईस कैसे हैं आप साथ वेलकम बैक टू माई चैनल मैं रुबीना और आज की वीडियो में मैं जटपट वाला कबाब अपलेकर शेयर कर रही हूं आप इसको अगर डाइट कर रहे हो तो डीनर में ले सकते हो जैसे तीन से चार कबाब लेके साथ में ले सकते हैं दीनर में सरेट के साथ ले सकते हैं या फिर लंच में रोटी चावल के साथ ले सकते हैं आप नाश्टे में जैसे ब्रेट के साथ इसको बीच में डालके सैन्विच भूना सकते हैं या पराठे के साथ ले सकते हैं तीनों टाइम ले सकते हैं इसको आप इसको ब नमक दाल दिया है आप कुछ मुbelsा बनाइगे लेकिन घरके मसालों के साथ बनाइगे तो टेस्ट बहुत ज्यादा च्छाएगा कि नियु पहुलब नमक पहले डाला था लशन द्रग डाल दिया है और ये थोड़ा सबस्याए candi में देशमाच बनता है घरी मिर्च डाल मिर्च भाइब कर भाएं लारी मिर्च भी तो यह बनागे के रहा है किलों से तो तौड़ा सही बना रहिए तो । उससे अब दिखा रही हों में लिकुनार ऑफना सब्सक्रण और था दो सब्सक्राइब से व्हार होस्ता क्यूलास क्वधाइब श्क्रणेखते हैं और सब्सक्राइब अबधर कर दो तो दोतकिस को अवहीं कि इसको भूब ह ritक है तो थोड़ा सा इसको मुस्टर करने के लिए इसमें इत्वाज डाल दिये और अप یہ जो भी करने के बटर भी डाल सकते हैं यहाँ हरूझाली स्वे धर्लक्रा मत कुए सब्सक्राइब सब्सक्रीश कुछ सब्सक्राइब जाएगा लेकिन अगर आपके पास टायम नहीं है तो हाथ के हाथ भी बना सकते हो ज़रूरी नहीं मेरीनेट करना लेकिन मेरीनेट करने से क्या होता है मसाले सब कुछ चीज़ है नमग सब कुछ एक साथ मिल जाता है तो और अच्छा टेस्ट आता है जिसे बन के उसके बाद इसकी टिक्की बना लेंगे शेप अपने हिसाब से इसको कर सकते हो गोल जिसे मैं गोल टिक्कियां बना रही हूं आप लंबा भी कर सकते हो और इसे मैं नहीं टेल गाया एक रहाना खाना बिल्कुल छोल्ड़ना चाहिए थोड़ा बहुत ज़ादा नहीं व्हर brought to the klon日 लॉच लो नहीं बिल्कुल अच्छा को मैं जगत, और बहुत अच्छा बंग जबन जाता है अबिलग को मिह एकkeln पर हम बना की मिरं बनाना बोर सुह出来 कि करने के बहुत अच्छा तरीका है जिससे मैं बना के रखते हूं तो मुझे पता है कि मैं इसको दो-तीन महीने चला लेती हूं अगर जादा बना देती हूं ना फ्रीजर में बिल्कुल नहीं खराब होता आप इसको जीप लॉक में टिकी जैसे फ्रीज कर दो उसके बाद गार बनाकर कहा सकते हो कि अगली वीडियो में अगली वीडियो में अलाँा आपीज